नमस्कार, Freelance Fashion with Manju में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम हैरप पैंट या Afghani salwar की कटिंग स्टिचिंग करने जा रहे हैं। यह देखने में काफ़ी स्टाइलिश लगती है और बनाने में भी काफ़ी आसान है। हमने दो मीटर फैब्रिक लिया है इसके लिए और इसको खुले हिस्से को आप अपनी तरफ़ रखेंगे और बंद वाला हिस्सा दूसरी साइड कर देंगे। दो मीटर फैब्रिक में हमारी थर्टी सेवन इंच लेंथ की बॉटम तैयार हो गई है। आप अपनी जितने आपको बॉटम की लेंथ रखनी है उसके अकॉर्डिंग फैब्रिक लेके चलें। ये देखिए, जितना हमारा फोल्ड में जाएगा उतनी दो इंच की हमारी नीचे पट्टी लगेगी, इसलिए हमारा दो मीटर में थर्टी सेवन का तैयार हो गया। दो इंच का हमने इलास्टिक बैंड के लिए मार्जिन छोड़ा है और अपने हिप का चौथा हिस्सा लेते हुए उसमें दो इंच एक्स्ट्रा ऐड कर दें। यह आप अपने कंफर्ट के अकॉर्डिंग बढ़ा भी सकते हैं, लेकिन इतना सफिशिएंट होता है। ये देखिए, दो इंच हमने एक्स्ट्रा ले लिया है और दो इंच इलास्टिक बैंड का मार्जिन अलग से छोड़ के चलें, उसके बाद ही आप क्रोच एरिया का मेजरमेंट लें। ये हमने नीचे क्रोच एरिया की गोलाई देते हुए लाइन को स्ट्रेट कर दिया है। अब देखिए, हमने जो नीचे वाला पोर्शन है, हम अपनी मोहरी को छः इंच की रखेंगे और छः इंच हमने प्लीट्स के लिए ऐड किया है और तीन इंच हमने एक्स्ट्रा दिया है। इसमें एक इंच स्टिचिंग का मार्जिन आ जाएगा और थोड़ा सा हम इसको लूज़ रख रहे हैं। अगर आपको थोड़ा सा और कम रखना है तो आप जो एक्स्ट्रा अलाउंस हमने तीन इंच का रखा है उसको कम कर सकते हैं। टोटल हमारा फिफ्टीन इंच का हो गया है। अब क्रोच एरिया से नीचे जो हमने मार्किंग की है उस पर मार्किंग कर लेंगे और इसकी कटिंग स्टिचिंग भी बहुत ही इजी है। ये देखिए, जो बंद वाला हिस्सा हमने उधर रखा था और खुले वाले हिस्से पर हमने मार्किंग की है। इसको कटिंग कर देंगे। इसको बनाना बहुत ही आसान है और यह और बॉटम वेयर के बजाय बहुत ही आसानी से और जल्दी बन जाती है और देखने में भी काफ़ी स्टाइलिश लुक आता है। ये हमारा नीचे से कपड़ा फोल्ड था, उसको हम कट कर लेंगे और इस तरह से प्लीट्स देते हुए हम इसको सात इंच के मार्जिन में प्लीट्स को कंप्लीट करेंगे। छः इंच हम तैयार मोहरी रखेंगे और एक इंच हमारा स्टिचिंग का होगा। ये देखिए, जो साइड में से हमारी पट्टियाँ निकली थी वो हम नीचे की स्ट्रिप के लिए यूज़ कर रहे हैं।
इसको हम सात इंच पर मार्किंग करेंगे। यह फोल्ड में है, दो पट्टियाँ हैं हमारे पास और चार इंच की हम ऊंचाई रखेंगे। मोरी की साइड हमने इसीलिए फैब्रिक फोल्ड में ही रखा था, कट नहीं किया था। ये देखिए हमारे पास आराम से पट्टी निकल आई है। कम कपड़े में अगर इस तरह से बनाना है तो आप कपड़े को फोल्ड करके ही कटिंग करें, उससे हमारा काफ़ी कपड़ा बच जाता है और कम कपड़े में कटिंग भी आसानी से हो जाती है। जो प्लेट्स डालेंगे हम उसको छः इंच के अंदर हमारा जो तैयार है उतना और एक इंच हम स्टिचिंग अलाउंस का ऐड करके सात इंच में हम प्लेट को फिनिश करेंगे। और ऊपर भी हम पतली सिलाई लगाते हुए इसको छोड़ेंगे, उसके बाद हम इलास्टिक डाल देंगे। इससे हमारा काफ़ी फैब्रिक बच जाएगा। ये देखिए इतना पतला ही मोड़िएगा, ज़्यादा ना मोड़े। पहले इसको मोड़ के फिर इलास्टिक डालिए। ये देखिए हमने अपनी पैंट पर प्लीट्स लगा ली हैं और ऊपर की पट्टी को भी फोल्ड कर दिया है। ये हमने पतली सिलाई लगाकर छोड़ा है इसको और इसके अंदर इलास्टिक को इंसर्ट कर देंगे। इस प्रकार आप अपनी इलास्टिक को डाल लीजिए। यह बहुत ही कम कपड़े में आराम से लग जाएगी। आसन भी हमने जोड़ लिया है और नीचे के पट्टी को देखिए हमने स्टिच कर लिया है। ये हमने उल्टी साइड में पट्टी लगाई है। दो इंच का ऊपर से छोड़ते हुए जितना भी आपको अपना बॉटम तैयार रखनी है उतना आप मार्किंग कर लीजिए। ये देखिए मेरा थर्टी सेवन के आसपास तैयार हो जाएगा। अब आप प्लेट का देखिए, हमने बीच में जो क्रीज लाइन देनी है वहाँ से करते हुए हमने पांच पांच प्लेट दोनों साइड एडजस्ट की हैं। एक का फाल लेफ्ट साइड, एक का फाल राइट साइड, इस प्रकार से हमने दी हैं। प्लेट डालते हुए ये आप ध्यान रखें। ये देखिए, और इस प्रकार इसमें फोल्ड करते हुए आप इंटरफेसिंग लगा लें, उससे हमारी काफ़ी स्ट्रेट रहती है। और इस पर जिस प्रकार आप पोंचे बनाते हैं इस पर तीन चार सिलाइयाँ लगा लें और नीचे का आसन जोड़ दें, हमारी पैंट आसानी से तैयार हो जाती है। ये देखिए हमने अपनी पैंट को तैयार कर लिया है। ये देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ हमारा तैयार हो गया है और हमारी प्लेट्स दोनों तरफ से आई हैं और बीच की क्रीज लाइन कितने अच्छे से सेट हो गई है। इसके अंदर हमने इंटरफेसिंग डालकर और इस पर सिलाइयाँ लगाई हैं। यह हमारी इलास्टिक भी आसानी से डल गई। ये देखिए कितने कम कपड़े में हमने इलास्टिक को डाल दिया। इसी प्रकार की यूज़फुल वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं नई वीडियो में नई डिज़ाइन के साथ और चैनल पर विजिट करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।